कम्प्यूटर का इस्तिमाल करने वाला शायदी कोई होंगा जो USB के नाम से अंजन होंगा ओफिस होया घर हर जगा इसका इस्तिमाल आम हो चला है पर क्या आप जानते हैं कि इसका आविश्कार किस ने किया आम तोर पर आविश्कार की बात आती है तो हमारे जहन में किसी विदेशी की छवी आती है लेकिन आपको जानकर गर्व होंगा कि USB के निर्मान के पीछे किसी विदेशी नहीं बलकि एक भारतिय अजय भट का हाथ है तो आईए बात करते हैं अजय भट और USB के खोच के सफर की इंटेल में काम करते हुए आज से 25 साल पहले अजय एक दिन जब कंप्यूटर में मल्टी मीडिया कार्ड लगा रहे थे तबी उनकी दिमाग में कंप्यूटर में बाहर की तरफ से कनेक्ट होने वाली डिवाइस बनाने का आईडिया आया हाला कि उसमें खुद अजय को भी इस बात का विश्वास नहीं था उनका यह विचार सिलिकॉन चिप के बाद सबसे बड़ा तकनिकी खोज होंगा आईडिया आने के बाद इंटल में रहते हुए ही अजय ने यूएसबी बनाने के लिए तेज दिमाग वाले इंजिनेर्स की एक टीम बनाई और काम शुरू कर दिया छे सालों की कड़ी मेनत करके उन्होंने यूएसबी बना ली उसके बाद 1990 के दशक में दुन्या के पहली यूएसबी बाजर में जिसने करांतिकारी डिवाइस का ग्रूप ले लिया और दोस्तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यूएसबी का फुल फॉर्म है यूनिवर्सल सीरियल बस गोर तलब है कि पहली बार मार्केट में आई यूएसबी के बाद यूएसबी 3.0 तक आ चुकी है जो 400 गुना तक जादा तेज है इसके बाद अब जो यूएसबी आ रही है वो उससे भी 800 गुना जादा तेज होंगी आपको बता दू यूएसबी जैसे क्रांतिकारे डिवाइस बनाने वाले अजय भट गुजरत के है उन्होंने महाराजा सयोजी राव यूनिवर्सिटी आफ बरोडा से ग्रेजुएशन पूरी की इसके बाद यूनिवर्स उपलब्दी के बारे में भले ही कम लोग जानते हो लेकिन एक भारते के नाम इतनी बड़ी उपलब्दी का होना गौरो की बात है तो दोस्तों आपका भी एक फर्स बनता है भारते होने पर इस वीडियो को अपने वाट्साप पर जरूर शेर कर दो ताकि सबको पता चले कि दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा क्रांतिकारी तकनिकी इन्वेंशन एक भारते ने किया है पर इसका पूरा श्रे इंटल कमपनी को जाता है तो प्लीज इस वीडियो को शेर करके बता दो कि USB की खोज एक भारते ने की है उमिद है भविश्य में अजे ऐसे ही खोजे कर देना ऐसी मोटेरेशनल वीडियो और देखने के लिए और हां Facebook, Instagram और Twitter पर फॉलोज ज़रू करना लिक डिस्क्रिप्शन में है मिलते है निक्स्टूडियो में तब तक के लिए जाहिंद बनने मातरा